हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज के इस इम्पोर्टेंट वीडियो में। तो आज की वीडियो में मैं बहुत ही सिंपल तरीके से बताने वाला हूं कि आप जो है अपना passport kaise आवेदित कर सकते हैं, कैसे ऑनलाइन कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। आप अपने मोबाइल में, लैपटॉप में आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए आपको पंद्रह सौ रुपये शुल्क देना होगा और इतने में आपका कंप्लीट प्रोसेस बन जाएगा। अगर आप किसी एजेंट के माध्यम से बनाते हैं तो आपका पाँच से दस हज़ार रुपये तक भी आपसे वो ले लेते हैं, जो कि एक अपने आप में बहुत बड़ी विडम्बना है। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल तरीका है, आपको किसी से कोई पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही सिंपल तरीके से ऑनलाइन आवेदन करके बताऊंगा। तो चलिए सीधे सीधे आते हैं हम गूगल के होम पेज पर, वहीं पर सारी डिटेल में चर्चा करते हैं और सारी चीज़ें आपको बताते हैं। तो नमस्कार, मेरा नाम है bheemachitra, आप सभी प्यारे दोस्तों का स्वागत करता हूं और एक बार आपसे फिर से कहता हूं, अगर आपको वीडियो पसंद आ जाए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर लेना, क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मली वाली वीडियो जो होती हैं, जो सूचना वाली वीडियो होती है महत्वपूर्ण, वो सारी वीडियो मैं यहाँ पर ऐसे ही बनाता रहता हूँ। तो दोस्तों passport बनवाने के लिए आपको गूगल पे आना है और गूगल पे यहाँ पर लिखना है passportsewa। जैसे passportsewa लिखेंगे कुछ इस तरह से आपके सामने एक पेज ओपन होगा और पेज के लिए आपको यहाँ पर स्क्रॉल करना है। यहाँ पर passportsewa पर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे आप क्लिक करते हैं इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आप आ जाते हैं। जिस तरह से ये ओपन हो रहा है, थोड़ा सा सर्वर का प्रॉब्लम है हमें लगता है, तो थोड़ा सा वक्त लगेगा। देखिए बहुत ही सिंपल तरीका है, आपको पंद्रह सौ रुपये आपके कटेंगे और आपको एक अपॉइंटमेंट सेट करना होगा। आप किस डेट में जाके अपने कार्यालय में कराते हैं। पहले ये दिल्ली और मुंबई में ही वेरिफिकेशन होता था, बट इस समय आपके नज़दीकी क्षेत्र जैसे आपका लखनऊ हुआ, यहाँ पर भी आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। तो ये देखिए आपका ऑफिशियल ये वेबसाइट है, कुछ इस तरह से आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने को आपको मिल रहे हैं, होम है, अबाउट अस है और passport ऑफिस है, आरटीआई है और सिटीजन्स कैरेक्टर, करेक्टर है, कॉन्टैक्ट है, ये सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर देखिए पहले ही आपको देखने को मिल रहा है न्यू रजिस्ट्रेशन, इसके बाद लिखा है एग्जिस्टिंग यूज़र लॉगिन और check appointment availability, track status. तो ये सारे ऑप्शन आपके यहाँ पर अवेलेबल हैं। आप अपने फ़ोन में ही सब कुछ कर सकते हैं। मैं लाइव करके दिखाने वाला हूँ। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें शुरू करते हैं। passportsewa में आपको आवेदन करने के लिए सबसे पहले न्यू रजिस्ट्रेशन पर आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। इस पर जैसे आप दोस्तों क्लिक करते हैं कुछ इस तरह के फॉर्म आपके सामने ओपन हो जाते हैं, जहां पर आपको इस तरह से देखने को मिलते हैं। passport ऑफिस के लिए आप जहां पर जाके अपना अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं वेरिफिकेशन के लिए, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने लखनऊ सेलेक्ट कर दिया। इसके बाद यहाँ पर गिवन नेम में लिखा है तो आप यहाँ पर नेम लिख सकते हैं। तो यहाँ पर प्राइवेसी की वजह से मैं आपको एग्जाम्पल नेम लिख रहा हूँ, क्योंकि होता यह है कि चैनल डेट भी हो सकता है, इसलिए किसी का डिटेल यहाँ पर शेयर नहीं किया जा सकता। तो मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू ऐसे समझाने की कोशिश करूँगा। यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट नेम, मिडिल नेम, ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। उसके बाद आप अपना डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ पर do you want your login ID, तो यहाँ पर आप यस कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पर एक लॉगिन आईडी बना लेंगे, एक अपना पासवर्ड बना लेंगे जैसे आप फेसबुक वगैरह पर बनाते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से आठ डिजिट का आपको बनाना है। इसके बाद यहाँ पर ये नीचे वाला कॉलम फिल करेंगे और ये कैप्चा आपको दिख रहा है, इस कैप्चे को आप फिल करेंगे। हंट क्वेश्चन ये होता है कि जैसे आपका सिक्योरिटी वगैरह कहीं मिस हो जाए तो उसके लिए आप यहाँ पर अपने हिसाब से एक हिंट क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर कैप्चा फिल करके आगे बढ़ेंगे। रजिस्ट्रेशन आपका देखिए कंफर्म हो चुका है और ये मैंने ब्लर किया है, यहाँ पर आपका एक रजिस्ट्रेशन नंबर आ चुका है। रजिस्ट्रेशन आपके ईमेल आईडी पर जो आप ईमेल आईडी डालेंगे वहाँ पर कुछ इस तरह से प्रोसीड कर दिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं प्लीज़ क्लिक बिलो, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए इंटर यूज़र आईडी, जो आपने अपना यूज़र आईडी बनाया था वो आपको यहाँ पर फिल करना है और इसके बाद यहाँ पर सबमिट का बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है। Your account यहाँ पर देखिए सक्सेसफुली वेरीफाई हो चुका है ईमेल आईडी से। अब आगे की जो प्रक्रिया है उसके लिए हम आपको बताते हैं। यहाँ पर आना है एग्जिस्टिंग यूज़र लॉगिन, ठीक है। तो यहाँ पर एग्जिस्ट करना है, फिर से आपको अपना लॉगिन आईडी डाल के कंटिन्यू करना है। यहाँ पर फिर से आपको अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालना है और यहाँ पर कैप्चा फिल करना है, लॉगिन करना है। इसके बाद कुछ इस तरह से एप्लीकेशन होम आपका आ जाएगा। यहाँ पर देखिए अप्लाई फ्रेश, तो आपने पहले तो किया नहीं है तो आपको फ्रेश वाले पर इसी पर क्लिक करना होगा। तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से आपका अल्टरनेटिव एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर इसको आप देख सकते हैं अप्लाई फॉर, आप फ्रेश हैं तो आप फ्रेश passport पर क्लिक करिएगा, ठीक है। और यहाँ पर देखिए आपको क्या करना है, ये देखिए फ्रेश, इसके बाद नॉर्मल, आप नॉर्मल तरीके से बनाना चाहते हैं तो आप नॉर्मल करिएगा। आपको पंद्रह सौ रुपये का शुल्क होता है नॉर्मल तरीके से और ये आपको तीस पेज वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। यहाँ पर साठ भी दिया है बट आप तीस पेज वाला ही सेलेक्ट करिएगा। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर गिवन नेम फिर से आ चुका है। आप अपना एक जो भी आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट में नाम होगा उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए सर नेम अगर आपका कोई है तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, आप मेल हैं फीमेल हैं जो भी हैं आप यहाँ पर फिल कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है कि have you even been known other names, तो इस पर आप नो नो कर लीजिएगा। और यहाँ पर आप अपना डेट ऑफ बर्थ फिर से एक बार फिल कर सकते हैं। और इसके बाद लिखा है place of birth village town, इसके बाद ये आपका जो भी विलेज है उस विलेज का आप नाम लिखेंगे। स्टेट आपका क्या है स्टेट लिखेंगे, डिस्ट्रिक्ट क्या है और आपका जो मैरिज स्टेटस क्या है कि आपने शादी वगैरह किया है या फिर नहीं, तो यहाँ पर मैं अपना भर दे रहा हूँ। आपका जो होगा आप अपने हिसाब से भरिएगा और सिंपल तरीके से सही जानकारी भरिएगा, नहीं तो आपका वेरिफिकेशन में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। और यहाँ पर देखिए आपका सिटीजनशिप ऑफ इंडिया बाई है तो आप यहाँ पर यस कर देंगे और यहाँ पर पैन नंबर वगैरह अपना डाल देंगे, ठीक है, वेरिफिकेशन के लिए। ये देखिए दोनों में से दोनों अवेलेबल है, आप कोई भी डाल सकते हैं, ठीक है। आप पैन कार्ड और वोटर कार्ड दोनों भी अवेलेबल है, आप दोनों भी यहाँ पर अपडेट कर सकते हैं कोई भी।
इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको अपने पेरेंट्स इन केस उनकी कुछ डिटेल्स सेल्फ एम्प्लॉय हैं तो आप सेल्फ कर दीजिएगा। यहाँ पर नीचे गवर्नमेंट सर्वेंट हैं, यस नो जो भी हैं आप क्लिक करिएगा। और अप्लीकेंट एलिजिबल फॉर आप आईसीआर कैटेगरी में आते हैं या फिर नहीं, तो इसमें आप यहाँ पर देखिए कौन सा आपका है, सेवेंथ पास है या फिर टेंथ या फिर ग्रेजुएट लेवल, जो भी आपकी डिग्री डिप्लोमा है उसको आप हाईएस्ट पोस्ट यहाँ पर एबव कर देंगे। तो इससे आपका क्या होगा कि एप्लीकेशन जैसे आप सात फील करते हैं तो आपका फॉर्म तो भर सकते हैं बट थोड़ी सी आगे चल के क्रिटिकल हो जाता है। तो आप वैसे कोशिश करिएगा कि अगर आप 10-12 तक पढ़े हैं तो वही डिग्री आप यहाँ पर यस करिएगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए आप अपना ये कोई शरीर में एक मार्क होगा, जैसे आइडेंटिटी के लिए आपके गाल में, चेहरे में कहीं कुछ भी हो तो उसको आप भर दीजिएगा। जैसे मेरे राइट गाल पे एक थोड़ा सा स्क्रैच है तब मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ, ऐसे आप अपना लिख देंगे। आधार कार्ड नंबर यहाँ पर फिल करेंगे, यहाँ पर यस करेंगे और इसके बाद यहाँ पर देखिए सेव डिटेल पर क्लिक करेंगे। अब आगे का स्टेप है आपका फैमिली डिटेल्स का। तो फैमिली डिटेल्स में आप यहाँ पर फादर गार्जियन का नाम लिखेंगे, इसके बाद यहाँ पर मदर्स का नाम लिखेंगे और यहाँ पर सरनेम वगैरह जो भी आपका है लिखेंगे। और इसके बाद यहाँ पर देखिए आपका अगर सर नेम है, सर नेम का मतलब होता है जैसे मेरा नाम है भीमा चित्रा, तो चित्रा मेरा सर नेम हो गया, या फिर अगर भीम कुमार चित्रा होता तो कुमार मेरा मिडल नेम हो जाता है। इस तरह से मैंने एग्जाम्पल पहले आपको समझा दिए थे। यहाँ पर हाउस नंबर वगैरह अगर आपके पास है तो उसको आप फिल कर लेंगे। यहाँ पर इसके बाद ये देखिए आपकी डिटेल जो भी होगी वो आपको सही सही फिल करना है, क्योंकि अगर आप सही सही फिल नहीं करेंगे तो आपके लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप सही ही फिल करिए। बहुत ही सिंपल तरीके से 10 मिनट में आप फॉर्म को कम्प्लीटली भर सकते हैं अपने मोबाइल से। ये सारी डिटेल मैं इसलिए एक एक कर रहा हूँ क्योंकि किसी की डिटेल शेयर नहीं की जा सकती यूट्यूब पर। तो एक एग्जाम्पल के थ्रू आप ऐसे अपना सब कुछ सही सही भरिएगा। Mother mobile number, telephone compulsory अगर है तो ठीक है, एक ईमेल आईडी डाल दीजिएगा। और यहाँ पर आप अगर परमानेंट एड्रेस आपका अवेलेबल है तो आप करिएगा, अन्यथा नो पे कर दीजिएगा। इसको सेव करिएगा, आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट करेंगे और कुछ इस तरह से आएगा पॉपअप और इसको ओके करेंगे। आप अच्छे से मिलाकर चेक करके करेंगे। इसके बाद दोस्तों ये देखिए बहुत ही सिंपल तरीके से इमरजेंसी कॉन्टैक्ट, जैसे आप विदेश में जाते हैं आपके साथ कोई घटना वगैरह हो जाता है तो कंपनी या फिर जो passport सेवा है वो आपसे कांटेक्ट करेगी। तो इसके लिए इमरजेंसी एक कोई कांटेक्ट अपना नाम एड्रेस कर देंगे। यहाँ पर देखिए ये सक्सेसफुली हो चुका है। Detail for provide contact domestic officer processor, ये जो भी है आप यहाँ पर नो क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप डिटेल पर क्लिक करेंगे नॉट अवेलेबल, और यहाँ पर नीचे आएंगे ये भी क्लिक करेंगे, इस पर नो करेंगे और यस कर देंगे। यहाँ पर ये अदर डिटेल्स में खिला है, इस पर आपको अदर डिटेल्स में टोटल नो नो जितने कॉलम है नो करके सेव माई डिटेल्स पर कर देना है और आगे बढ़ना है। और इसके बाद भारत गणराज्य का एक प्रोफार्मा आपके तरफ इस तरह से स्क्रीन पे ओपन हो जाएगा। मैंने सारी चीज़ सिक्योरिटी पर्पज से ब्लर कर दिया है। आई थिंक इसके बाद इसको नेक्स्ट कर लेना है। और यहाँ पर देखिए proof of date of birth आपके पास दो ऑप्शन है।
कम से कम आपको दो डॉक्यूमेंट देने होंगे। तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शन, अगर एक ही आधार कार्ड ही सिर्फ है तो आप दोनों में आधार कार्ड अपलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास बर्थ में एक आधार कार्ड है, निवास प्रमाण पत्र है, आपकी हाई स्कूल की मार्कशीट, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं, ड्राइवरी लाइसेंस है, आप कुछ भी फिल कर सकते हैं। जो भी आपके पास सही डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल हो उस डॉक्यूमेंट को आप यहाँ पर फिल कर देंगे। तो फिलहाल मैंने दोनों फिल कर दिया। इसके बाद यहाँ पर आप अपना प्लेस जो है सेलेक्ट करेंगे, I agree पर क्लिक करके सेव माई डिटेल्स यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद इसको हम सबमिट फॉर्म पर क्लिक कर देंगे। सबमिट फॉर्म पर क्लिक करते ही आपका फॉर्म कुछ इस तरह से आगे बढ़ेगा। और यहाँ पर देखिए आपके सामने आ चुका है पेमेंट, ठीक है, पेमेंट की शेड्यूल आ चुकी है, लगभग आपका फॉर्म फाइनल होने वाला है। तो देखिए आपके दो मिनट में फॉर्म फाइनल हो रहे हैं। तो आपके पास पेमेंट के लिए इसको आप प्रिंट भी कर सकते हैं। आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह दिख रहा है, तो इस पर क्लिक करके यहाँ पर स्टेट बैंक वाला ऑप्शन लेंगे पेमेंट करने के लिए। और यहाँ पर देखिए मैं नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये आपका कुछ इस तरह से दिखेगा। इसको फिर से नेक्स्ट कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए आपका अपॉइंटमेंट अवेलेबल है, जो आपके लखनऊ हैं या फिर जितने भी अवेलेबल हैं सभी यहाँ पर दिख रहे हैं। आप अपने हिसाब से, अपने समय के हिसाब से यहाँ पर डेट ले लीजिएगा और ये आपका कैप्चा फिल करके नेक्स्ट कर लीजिएगा। नेक्स्ट करते ही यहाँ पर आपके कुछ इस तरह से डिटेल आ जाएंगे, अपॉइंटमेंट रेफरेंस नंबर आ जाएंगे। ये जो हरे कलर में आपको डेट दिख रहे हैं ये सभी डेट ओपन है। तो इसमें से कोई एक डेट सेलेक्ट करके पे अपॉइंटमेंट लेटर पर क्लिक करेंगे। आप यहाँ से अपना पेमेंट कटा देंगे, आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। और उस डेट में आप वहाँ पर पहुँच के जो आपका कार्यालय मिला होगा, यहाँ पर आप अपना एटीएम से अगर कर रहे हैं तो एटीएम से आप कटा देंगे। ये देखिए फाइनली आपका सक्सेस हो चुका है, पूरा चीज़ आपका कंप्लीट हो चुका है। आपको डेट वगैरह सब कुछ यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। मैंने ब्लर किया है, आप उसी डेट में आप अपने उस ऑफिस कार्यालय में जाएंगे। वहाँ पर जो प्रोसेस होगी आपसे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना होगा, बिना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के नहीं होगा क्योंकि वो वेरीफाई करते हैं। ये देखिए
तो दोस्तों इस तरह से आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा और आप सिंपल तरीके से सारे डॉक्यूमेंट जो आपने फिल किए हैं, आधार कार्ड, हाई स्कूल, जो भी आपने डॉक्यूमेंट यूज़ किया है उन सभी की फ़ोटो कॉपी और आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके आप अपने अपॉइंटमेंट प्लेस पर जो आपने सेलेक्ट किया है, चाहे लखनऊ, दिल्ली, जो भी आपने सेलेक्ट किया है, वहाँ पर आप जाएंगे। उसके अकॉर्डिंग आपको वहाँ पर वेरीफाई किया जाएगा और वहाँ पर वेरीफाई करने के बाद ऑनलाइन सारी चीज़ें होती है, फिंगर्स वगैरह आपके लिए जाते हैं, रेटिना भी चेक की जाती है। तो इसके बाद आपका फाइनल जो है पंद्रह से बीस दिन में passport आपके एड्रेस पर, जो आपने अपना एड्रेस दिया होगा वहाँ पर सेंड कर दिया जाएगा, जैसे आपका आधार कार्ड आता है उसी तरह से। I hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ऐसा है तो जम के शेयर कीजिए और अपनी ओपिनियन कमेंट बॉक्स में, इतना बड़ा बॉक्स है भाई, ज़रूर दीजिए। आपके लिए काफ़ी मेहनत मैं करता हूँ तो आपका भी फर्ज बनता है यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो, अपना प्यार इसने थोड़ा सा बरसा दो। और हाँ, फेसबुक पे देख रहे हो तो भाई फॉलो कर लेना। चलिए दोस्तों मिलते हैं ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो पे नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, गुड बाय, आप सभी मस्त और स्वस्थ रहें।